हेलो फ्रेंड्स, तो जैसे कि आप सबको पता है कि सीटीईटी का जो डेट है, एग्जाम डेट, वो डिसाइड हो चुका है और अब सीटीईटी का फर्स्ट फेज का एग्जाम कुछ ही दिनों में होने वाले हैं। तो लास्ट ईयर भी सीटीईटी ऑनलाइन हुआ था और बहुत सारे क्वेश्चंस, क्योंकि बहुत सारे अलग अलग डेट्स में एग्जाम हुए थे तो क्वेश्चंस रिपीट हुए थे। मैं आप लोगों को इस वीडियो में आप लोगों को लास्ट ईयर जो 2021 का ऑनलाइन एग्जाम था, है ना, उसके क्वेश्चन पेपर दिखाने वाला हूँ और आंसर्स हम देखने वाले हैं विथ आंसर्स सारे क्वेश्चंस को। पूरा वीडियो एक बार देख लीजिए अगर आप सीटीईटी एग्जाम दिलाने वाले हैं तो। तो ये क्वेश्चन है पेपर वन का, जो जो कि 2021 लास्ट ईयर का ऑनलाइन हुआ था उसका, ठीक है। चलिए तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड, वीडियो चैनल में नहीं हो तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम आपको आपके एग्जाम तक ऐसे और भी बहुत सारे वीडियोस, इन्फॉर्मेटिव वीडियोस दिखाते रहेंगे। चलिए, तो पहला क्वेश्चन था 2021 लास्ट ईयर का जो ऑनलाइन सीटीईटी एग्जाम पेपर हुआ था उसका। वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार सहायक खोज किस में सहायक है? सहायक खोज किस में सहायक है पूछा गया है। चार ऑप्शन था, है ना, उत्प्रेरक प्रतिक्रिया, संज्ञानात्मक द्वंद्व और पुनर्बलन। तो सही ऑप्शन था इसका सहपाठी सहयोग में, ठीक है। इसका सही ऑप्शन था सहपाठी सहयोग में सहायक है क्या, वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार सहायक खोज, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। आ, हमारा सिक्स सेकेंड क्वेश्चन था लास्ट ईयर सीटीईटी का, सिचुएशनल बेस्ड क्वेश्चन था ये, है ना। देखिए कैसा है। अमन एक पहेली के टुकड़ों को ठीक से लगाने की कोशिश कर रहा है, है ना, लेकिन वह सभी जगह पर सही हिस्सों को फिट करने में संघर्ष करता है। कैसे, क्या, क्यों के रूप में उसकी माँ उसे संकेत प्रदान करती है। ले वाइगोत्स्की के सीखने के सिद्धांत के अनुसार सीखने की यह प्रक्रिया क्या है? वो क्या करता है, एक खिलौने के टुकड़े को लगाने की कोशिश करता है और उसकी मम्मी थोड़ा बहुत उनको हेल्प करती है। तो ये है अधिगम के लिए पाड़ का काम करना, मतलब पाड़ मतलब क्या होता है, सहारा देना ना, सीधी सीधी बात, सहारा देना, ठीक है। तो सीखने में उनकी मम्मी उनको मदद कर रही है, सहारा दे रही है, पार दे रही है। देखो आगे और भी जो ऑप्शंस थे उन्हें उसे आक्रामक बना देगी। तो ऐसे जो ऑप्शंस दिखे फ्रेंड्स आपकी किसी भी क्वेश्चन में तो उसको नहीं लगाना है आपको, है ना। सीखने में मदद नहीं करेगी, बच्चे को अप्रेरित करेगी, ऐसा तो नहीं होता। तो सेकंड क्वेश्चन हुआ। थर्ड क्वेश्चन था, अधिगम किसके द्वारा प्रभावित होता है? तो अधिगम प्रभावित होता है सबके द्वारा। उपर्युक्त सभी आंसर आया है ना। देखो मनोवैज्ञानिक कारणों से भी होता है, सामाजिक सांस्कृतिक कारणों से भी होता है, विद्यालय के संबंधित कारणों से भी होता है और अध्यापक से संबंधित कारणों से भी होता है। फ्रेंड अभी हम ना बाल विकास के क्वेश्चंस देख रहे हैं, इनके बाद दूसरे सब्जेक्ट्स के भी क्वेश्चंस हम आगे देखेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन था, आ, ये देखिए भाई मैं बता दूं आप लोगों को, एनईपी दो हज़ार जो बीस है ना, राष्ट्रीय शिक्षा नीति, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस डेफिनेटली आपको एग्जाम्स में इस बार भी पूछे जाने वाले हैं, ठीक है। तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति सुझाती है कि कक्षा अधिगम को पाठ्य पुस्तकों तक सीमित करने के बजाय अधिगम और शिक्षा, है ना, जो कक्षा अधिगम है उसको पाठ्य पुस्तक तक सीमित करने के बजाय क्या करना चाहिए? तो इसका सही ऑप्शन था ऑप्शन नंबर दो, खोजबीन और समालोचनात्मक चिंतन के विकास पर केंद्रित होनी चाहिए, ठीक है। ये बोलती है नया शिक्षा नीति। चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन था, आ, ये भी एक सिचुएशनल बेस्ड क्वेश्चन है।
हेतल घर से घर में गुजराती बोलती है और इस भाषा को पढ़ने और लिखने में उसका प्रवाह है। उसके विद्यालय में निर्देश का माध्यम हिंदी, वह यह भाषा नहीं जानती। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार इस स्थिति में विद्यालय को क्या करनी चाहिए, ऐसा बोला गया है ना। तो देखो एनईपी 2020 के अनुसार बहुभाषावाद की संस्कृति सृजित करने के लिए बच्चों को एक दूसरे की मातृभाषा का सम्मान करने के लिए कहना चाहिए। तो ये हो गया हमारा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर सिक्स। देखिए, वह छात्र जिन्हें पठन वैकल वैकल्य है उन्हें मुख्यतः किस में दिक्कत आती है? पठन वैकल्य है तो उसको पढ़ने व लिखने में दिक्कत आएगा, ठीक है, पढ़ने व लिखने में दिक्कत आएगा। अगला क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर सेवन, सेवन राघव जब, देखो बहुत सारे सिचुएशनल बेस्ड क्वेश्चन आए हैं ना, सिचुएशनल बेस्ड क्वेश्चन मतलब कोई सिचुएशन दिया गया है और आपको आंसर बताना है, ठीक है। राघव जब शिशु था तब उसे माता पिता के स्नेह से वंचित रहना पड़ा, ठीक। बाल्यावस्था के आगे के चरण में उसे बहुत संवेदनशील अध्यापक मिले, फिर भी उसे लोगों पर विश्वास करने में परेशानी होती है और वह जोखिम लेने का साहस नहीं दिखा पाता। राघव के विषय में विकास का कौन सा मुद्दा एकदम स्पष्ट रूप से वर्णित होता है? तो देखिए ऑप्शन ए इसका सही आंसर था, आरंभिक और बाद के अनुभवों का मुद्दा, ठीक है। चार ऑप्शन इसमें और थे, एक रूपता, निरंतरता, प्रकृति, लेकिन इसका सही आंसर था आरंभिक और बाद के अनुभवों का मुद्दा। ये क्वेश्चन आप देख सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन था पियाजे से रिलेटेड, देख लीजिए, ठीक। पियाजे के अनुसार विकास के किस काल में बालक वस्तुओं के लिए प्रतीकों का इस्तेमाल करने लगते हैं और तार्किक मानसिक समझ उभरने लगती है? तो तार्किक मानसिक समझ कब उभरने लगता है भी? पूर्व संक्रियात्मक काल में, ठीक है। क्या क्या बात बोला गया? पहले बालक वस्तुओं के लिए प्रतीकों का इस्तेमाल करने लगता है, मतलब शुरू करने लगता है बोल रहा है ना, और तार्किक की समझ उभर उभरने लगता है, मतलब वो शुरुआती शुरुआत बोल रहा है। तो पूर्व संक्रियात्मक काल में ये शुरू होने लगती है तार्किक समझ और ये प्रतीकों का इस्तेमाल। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका सही आंसर था। अगला क्वेश्चन था, कथन ए है, सभी बच्चे परीक्षाओं में अंक अच्छे लाए, यह सुनिश्चित करने के लिए बच्चों में असफलता का भय और उपलब्धि का दबाव पैदा नहीं करना चाहिए, सही बात बोला जा रहा है, ठीक है। दूसरा, अर्थपूर्ण अधिगम हो सके इसके लिए महत्वपूर्ण है कि बच्चे शारीरिक और भावनात्मक सुरक्षा महसूस कर सके। अब सही विकल्प चुने बोला है भाई, तो देखो ए और आर दोनों सही हैं, आर सही व्याख्या करता है कि आ, हाँ तो ये हो गया ए की, है ना, दोनों बात सही है, और जो आर है ये वाला इसका सही व्याख्या करता है। भाई ऐसे क्वेश्चंस में ना आपको क्वेश्चन को अच्छे से समझना तो पड़ता ही है, लेकिन उससे ज़्यादा अच्छे से ना आपको आंसर को समझना चाहिए कि आंसर या जो ऑप्शन है वो क्या बोल रहा है, ठीक है, याद रखिएगा। देखो यहाँ पर क्या बोला है, आर ए और आर दोनों तो सही है, यहाँ भी बोल दिया गया ए और आर दोनों सही है, ठीक है, लेकिन इसमें क्या बोला गया, आर सही व्याख्या करता है ए की, और यहाँ क्या बोला गया, आर सही व्याख्या नहीं करता ए की। तो यहाँ पर आप कंफ्यूज नहीं होंगे, जो सही होगा उसको अच्छे से सोचकर हमेशा सही ऑप्शन टिक लगाएंगे, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन आया था, कक्षा में विद्यार्थियों को त्योहारों को मनाने के अपने अनुभवों को साझा करने के अवसर देना और उसके आधार पर सूचना निर्मित करने को बढ़ावा देना, ये क्या है? ये है भाई सामाजिक संरचनावाद है। क्या है? सामाजिक संरचनावाद। अगला क्वेश्चन था ग्यारहवां नंबर का क्वेश्चन, एक नवीन परिस्थिति में दूसरे दूसरों की तुलना में अधिक अपसारी चिंतन करने वाले व्यक्ति की बुद्धि का वर्गीकरण क्या है? तो ये है सृजनात्मक बुद्धि। क्या है? सृजनात्मक बुद्धि। चलो अगला अगला क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। अनुज कक्षा तीन को पर्यावरण अध्ययन पढ़ाता है, ठीक है। वह हमेशा अपने विद्यार्थियों को किसी भी विषय से परिचित परिचित कराने के एकदम बाद मानस मंथन करवाता है। मतलब किसी भी विषय से परिचित करने के बाद वह क्या कराता है, मानस मंथन करवाता है। यह युक्ति निम्नलिखित में से किसे समुन्नत करती है? तो ये समुन्नत करती है किसको? दूसरा, तीसरा और चौथा को। दृष्टिकोण जगाना, जानना, है ना, और समालोचनात्मक चिंतन और खोजबीन, ठीक। तो ये ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर था। रट कर सिखाने वाली बात तो यहाँ पर आएगी नहीं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अध्यापक को अपनी कक्षा में सुविधा वंचित वर्ग से आने वाले बच्चों के लिए क्या करनी चाहिए? मतलब गरीब बच, गरीब बच्चों से, है ना, सुविधा वंचित वर्ग मतलब गरीब बच्चों के लिए क्या करनी चाहिए बोला गया है। तो देखिए पहला ऑप्शन था सहयोगात्मक समूह बनाने चाहिए जो अधिगम के संवर्धन के लिए समूह विविधता का इस्तेमाल कर सके, ठीक है। तो ये अपना अपना सही आंसर था। तीन आंसर गलत क्यों है वो भी देख लो। विद्यार्थियों के लिए विशेष अनुभाग बनाना चाहिए, ऐसा अनुभाग वगैरह नहीं बना सकते हैं कि नहीं। विद्यालय के बाहर अतिरिक्त मदद करनी चाहिए, ये भी नहीं करनी चाहिए टीचर्स को, ठीक। योग्यता आधारित समूह बनाना चाहिए, ऐसा भी नहीं, मतलब ग्रेडिंग या रैंकिंग नहीं करना चाहिए, हम पहले ही पढ़े हैं, ठीक। तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर था। अगर असुविधा से कोई सुविधा वंचित कोई बच्चे हैं, गरीब बच्चे, तो सहयोगात्मक समूह बनाना चाहिए जो अधिगम के संवर्धन के लिए समूह विविधता का इस्तेमाल कर सके। नेक्स्ट क्वेश्चन था, वह खेल जो बच्चों को दूसरों के विचारों, विश्वासों और भावनाओं को समझने में सहायक होता है क्या कहलाता है? तो वह खेल कहलाता है कल्पनाशीलता वाला खेल। ये आया था क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन था पंद्रह नंबर, एक विद्यार्थी अलीजा जिसका नियंत्रण केंद्र आंतरिक है, परीक्षा में असफल होने के लिए किस जिम्मेदार ठहराएगी, किसे जिम्मेदार ठहराएगी, है ना। तो ये जिम्मेदार ठहराएगी उसकी योग्यता में कमी को। भाई देखो नियंत्रण केंद्र आंतरिक है, है ना, और तो परीक्षा में असफल हुए तो वो परीक्षा में प्रश्न पत्र कठिन है, दुर्भाग्य या अध्यापक पक्षपात करता है, ऐसा तो नहीं बोल सकती, उसकी योग्यता में ही कमी है, ऐसा बोला जा सकता है, ठीक है। क्योंकि देखो भाई दुर्भाग्य तो होता नहीं, प्रश्न पत्र कठिन है ऐसा नहीं बोला जा सकता, ठीक है, और अध्यापक पूर्वाग्रह या पक्षपात नहीं करते करेंगे किसी बच्चे के साथ। तो इस तरह से ना हमको सही ऑप्शन, सभी ऑप्शन को समझ के जो हमको ज़्यादा सूटेबल लग रही है उसको लगाना पड़ता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन था, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत यह दर्शाता है कि विकास दिशात्मक है, सिर से पैर की ओर होता है ना विकास, ठीक है। तो देखो शीर्षगामी सिद्धांत जो होते हैं वो हमें यह दर्शाता है कि जो विकास होती है वो दिशात्मक है, सिर से पैर की ओर होता है, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन आया था, तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। सेवनटीन नंबर का क्वेश्चन था, निम्नलिखित में से क्या प्रगतिशील कक्षा की विशेषता नहीं है? प्रगतिशील कक्षा, तो देखो लचीला समूह संगठन ये तो ठीक है, है, है ना, नहीं है पूछा गया हमको तो ये तो है। गतिशील अध्यापक भी है और बच्चों में सक्रिय सहभागिता भी है। दंड और पुरस्कार किसी भी प्रगतिशील कक्षा का विशेषता नहीं है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आया था, बाल बालक का विकास किस क्षेत्र, किन क्षेत्रों में बटा है? तो बालक का विकास बटा है भाई शारीरिक, संज्ञानात्मक, गामक और सामाजिक क्षेत्रों में, ठीक, इसको याद रखिएगा। बालकों का विकास शारीरिक, संज्ञानात्मक और सामाजिक गामक क्षेत्रों में बटा हुआ है, ठीक। अच्छा बाकी के ऑप्शन गलत क्यों हुए हैं देखिए, यहाँ पर मनोवैज्ञानिक, शारीरिक, सामाजिक और संज्ञानात्मक संवेदात्मक बोला गया था, लेकिन सही ऑप्शन दिया गया था भाई किसको, सेकंड को, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आया था, एक विद्यार्थी जिसे एडीएचडी, हम पढ़े हैं एडीएचडी, मैंने अपने चैप्टर में पढ़ाया आप लोगों को, ठीक है, जो लर्निंग डिसेबिलिटीज होती है ना, उस वाले चैप्टर में आप देख लीजिएगा एक बार। एडीएचडी जिसको अवधान न्यूनता अतिक्रियाशीलता विकार बोलते हैं, इसमें क्या होता है, जो बच्चा होता है ना वो एक जगह अपना ध्यान कंसंट्रेट करने में असफल होते हैं, ठीक है, वो ध्यान केंद्रित कर नहीं पाता। तो इसको समावेशित करने के लिए कौन सी कक्षा प्रभावित है, ठीक है, तो जहाँ ऑप्शन नंबर इसका फोर सही आंसर था, कक्षा जहाँ लचीली समय सारणी और बैठने की व्यवस्था है और विद्यार्थी अपनी रुचि अनुसार स्वयं कार्य करे, तो इसको क्या किया जा सकता है, थोड़ा सा इसमें समावेशित या इसमें इम्प्रूवमेंट लाया जा सकता है, ठीक। मतलब जैसे बच्चे का ध्यान केंद्रित नहीं होता तो उनको अपने हिसाब से काम करने के लिए थोड़ा सा मुक्त किया जाए या फ्री किया जाए, ठीक है। अगला क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। फ्रेंड इस वीडियो में हम तीस क्वेश्चन पेडागॉजी का डिस्कस करेंगे ना, हिंदी बाल विकास का, ठीक है। चलिए, विद्यार्थियों के काम में त्रुटियों के विश्लेषण का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो बच्चों की सोच चिंतन को समझना मुख्य उद्देश्य है विद्यार्थियों के काम में त्रुटियों के विश्लेषण का, ठीक है, उसके सोच को समझना। अगला है क्वेश्चन जेंडर। जेंडर क्या है, है ना, तो जेंडर सामाजिक संरचनाओं द्वारा आरोपित होता है, याद रखिएगा, जेंडर सामाजिक संरचनाओं द्वारा आरोपित होता है। अगला क्वेश्चन था कोहलबर्ग के चैप्टर से, फिर से देखिए अच्छे से। लॉरेन कोहलबर्ग के सिद्धांत में नैतिक तर्कणा के किस चरण पर छात्र मान लेते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति के लिए नियम एक प्रकार से लागू किया जाना चाहिए और प्रत्येक व्यक्ति का निजी कर्तव्य है कि वे इसका पालन करें। तो सामाजिक क्रम को बनाए रखने का अभिविन्यास, ये वाला जो तर्कणा है वो नैतिक तर्कणा का वो चरण था जिसमें छात्र ये मान लेते हैं कि सभी के लिए नियम समान होनी चाहिए, ठीक है। चलो ये ऑप्शन हो गया किसका, कोहलबर्ग का, ठीक है। अगला क्वेश्चन था बच्चों के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है। देखो जल्दी जल्दी से, बच्चे वैज्ञानिक शोधकर्ता बनने के लिए पैदा होते हैं, बच्चे पर्यावरण में सक्रिय अन्वेषक है, बच्चे वयस्कों की तरह सोचने आ, सोचते हैं सिर्फ उन उनसे कम, बच्चे सामाजिक अंतःक्रिया द्वारा अपने परिवेश से अर्थ सृजित करने के लिए पैदा होते हैं। तो देखो ऑप्शन नंबर पहला, दूसरा और चौथा, पहला, दूसरा और चौथा को सही बोला गया है, तीसरा को गलत बोला गया है, ठीक है। बच्चे वयस्कों की तरह सोचते हैं सिर्फ उनसे कम, ये जो जो ऑप्शन आया था उतना रिलेवेंट नहीं लगा इस क्वेश्चन के हिसाब से, ठीक। तो तीन ऑप्शन नंबर एक सही हो गया इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन था, एक अध्यापिका चाहती है कि उसके विद्यार्थी आंतरिक रूप से अभिप्रेरित रहे, है ना, मोटिवेटेड रहे, इंटरनली मोटिवेटेड रहे उनके बच्चे, तो उसे क्या करना चाहिए, है ना, अभिप्रेरित मतलब मोटिवेटेड रहे। तो भाई उनको ना बच्चों में जिज्ञासा प्रोत्साहित करनी चाहिए और सीखने के आनंद को अभिप्रेरित करना चाहिए, ठीक। सीखने में जो आनंद है, सीखने में जो मज़ा है, उसको आ, क्या करना चाहिए, मोटिवेट करना चाहिए, बच्चों को अभिप्रेरित करना चाहिए, ठीक। तो ये ऑप्शन आ गया उसका। देखो भौतिक पुरस्कार देना और ये भी खैर ठीक है, पुरस्कृत करो, लेकिन पुरस्कार पुरस्कार देने के बहुत सारे तरीके हैं। सिर्फ भौतिक भौतिक मतलब कोई सामान पुरस्कार के रूप में देना ही उचित नहीं होता, बच्चों को बहुत सारे तरीकों से पुरस्कृत किया जा सकता है, तो उतना सुटेबल ये आंसर, ये रिलीवेंट आंसर इसमें नहीं होगा, है ना। बच्चों में डर वर तो ये तो नहीं होगा। उसे कक्षा में प्रतियोगिताओं को प्रोत्साहित करना चाहिए और बच्चों की में तुलना करनी चाहिए, यहाँ पर ये गलत हो गया, तुलना करनी चाहिए बोल दी मतलब गलत, ठीक है। तो इसका आंसर पूरा और या सभी तरह से सही आंसर या सही ऑप्शन एक बचता है ऑप्शन नंबर फोर की बच्चों में जिज्ञासा या प्रोत्साहित करनी चाहिए और सीखने में क्या करना चाहिए, आनंद को अभिप्रेरित करनी चाहिए। अगला क्वेश्चन था, अध्यापक के द्वारा आकलन और मूल्यांकन के विविध तरीकों का इस्तेमाल किया जाना चाहिए, सही बात है। तर्क ये दावा एक हो गया है ना, और उसका तर्क क्या बोला गया, मूल्यांकन का उद्देश्य अच्छा निष्पादन करने वाले विद्यार्थियों को शेष कक्षा से पृथक करना है। तो ना ये जो सेकंड वाला जो उसका तर्क है, दावा तो सही है कि अध्यापक के द्वारा आकलन और मूल्यांकन के विविध अलग अलग तरीके होने चाहिए, लेकिन वो जो सेकंड उसका तर्क है वो सही नहीं लग रहा है। भाई देखो, मूल्यांकन का उद्देश्य बच्चों को पृथक करना नहीं है, हाँ होशियार बच्चों को अलग करना नहीं है, ठीक। तो यहाँ पर हम आ, कौन सा ऑप्शन देखेंगे अब बताओ। ऑप्शन ए सही है लेकिन दो गलत, यही वाला ऑप्शन सही होगा इसका, ठीक है। ये थर्ड फोर्थ नंबर का तर्क सही है, दावा सही है, तर्क गलत है, ठीक। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 26 को, स्मृति विषयक युक्ति कौन सी है? स्मृति विषयक युक्ति तो वह तकनीक जो याद करने में सहायक हो वह एक स्मृति विषयक युक्ति होगा, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है, अपने लंबे मगर कम चौड़े गिलास गिलास में नींबू पानी के स्तर की ओर इशारा करते हुए सारा अपनी बहन को चिढ़ाती है कि उसके पिताजी ने उससे ज़्यादा नींबू पानी दिया है। उसकी बहन किसी भी तरह का प्रतिक्रिया प्रतिक्रिया नहीं देती क्योंकि उस उसने अपने पिता को उसके गिलास में सारा के गिलास से नींबू पानी डालते हुए देखा है और वह जानती है कि दोनों गिलास में नींबू की पानी की मात्रा समान है। इस संदर्भ में क्या तो ये है भाई केंद्रीकरण, थोड़ा सा इसको अच्छे से समझना पड़ेगा, ठीक है। तो इस, इस तरह के क्वेश्चंस भी आते हैं, आप देख लीजिएगा, ये सिचुएशनल बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए आगे हम चलेंगे क्वेश्चन नंबर 28 में। एक समावेशी कक्षा में सहयोगात्मक प्रणाली और सहयोजक अधिगम को क्या करते क्या करनी चाहिए, है ना। एक समावेशी कक्षा, ऐसे कक्षा जहाँ पर सभी तरह के बच्चे बैठे रहते हैं उसको समावेशी कक्षा बोलते हैं ना, जिसमें गर्ल्स, बॉयज़ या डिसेबल्ड जो चाइल्ड है उन लोग भी, ठीक है। तो ये सभी कक्षा, ऐसे कक्षा में सहयोगात्मक प्रणाली है ना, सहयोग करने वाली प्रणाली और सहयोजक अधिगम, तो इसको क्या कहते हैं, तो सक्रियता से प्रोत्साहित करनी चाहिए, मतलब ये इस तरह के जो अधिगम प्रणाली है उसको क्या करना चाहिए, प्रोत्साहित करना चाहिए। हतोत्साहित वाला तो चीज़ कभी आएगा नहीं, रूढ़ी वाला चीज़ कभी भी आएगा नहीं, अधिगम प्रतिफलों को सभी के लिए कम करती है, तो भाई ये तो होगा नहीं। तो ऐसे क्वेश्चंस में ना आप थोड़ा सा सभी आंसर को देखिए और समझिए, सही आंसर आप डेफिनेटली लगा सकेंगे। अगला क्वेश्चन था हावर्ड गार्डनर का, ठीक है, बुद्धि वाला है ना। हावर्ड गार्डनर के बहुआयामी बुद्धि के सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित में से किसका प्रयोग दृष्टिगत जगत को सही तरह से अनुभव करने की योग्यता और अपने आरंभिक अनुभवों में परिवर्तन लाने की योग्यता के लिए किया जाता है? तो ये है स्थानिक बुद्धि का प्रयोग, ठीक है, स्थानिक बुद्धि का प्रयोग। अगला और आखिरी क्वेश्चन था बाल विकास का। राशि ने बच्चों की अवधारणाओं के प्रति समझ का आकलन करने के लिए एक नई विधि का प्रयोग किया। इसमें बच्चों से कहा कि वो अपने एक उत्तर के लिए जितना संभव हो अधिक से अधिक प्रश्न बनाए। शिक्षा अधिगम का यह उपागम, ये जो ये ये जो उपागम है वो क्या है, तो ये है बाल केंद्रित, क्योंकि बच्चों को बोला जा रहा है ना कि प्रश्न बनाओ, बच्चे अपने हिसाब से प्रश्न बनाएंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स ये पूरे तीस क्वेश्चन बाल विकास का। अगले वीडियो में हम देखेंगे दूसरे सब्जेक्ट के क्वेश्चन। तो I hope कि आपको ये वीडियो हेल्पफुल और इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। फ्रेंड्स चैनल में नहीं हो तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, हम आपको आपके एग्जाम तक बहुत ही अच्छे से गाइड करते रहेंगे। Thank you so much for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।